नमस्कार दोस्तों, हम सॉल्व कर लेते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हमने लिया है कि राज ने एक कार दो लाख पचास हज़ार रुपये में खरीदी, मतलब ये हो गया क्रय मूल्य, और विक्रय कितने में करी उसने? तीन लाख अड़तालीस हज़ार रुपये में बेची। कितने प्रतिशत लाभ? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लाभ निकालेंगे, फिर प्रतिशत लाभ निकलेगा। तो पहले वाले को हल कर रहे हैं, इसमें हम क्या करेंगे, तीन लाख अड़तालीस हज़ार में से माइनस कर देंगे दो लाख पचास हज़ार को, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जो लाभ हुआ वो लाभ कितना होगा यहाँ से, देखो तीन जीरो ऐसे के ऐसे आठ हमारे पास एज it is आ जाएगा नीचे, यहाँ पे चौदह हो जाएगा, चौदह में से पाँच गया तो नौ, मतलब अंठानवे हज़ार रुपये का उसको profit हो रहा है। ठीक है, अब हमारे पास सीधे सीधे लाभ परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, profit percent, मतलब प्रतिशत लाभ का सूत्र होता है लाभ बटा क्रय मूल्य। क्रय मूल्य कितना है, दो लाख पचास हज़ार गुणित सौ। ठीक है, ये सीधे सीधे प्रतिशत निकालने के लिए फॉर्मूला लगा दिया, दो जीरो से दो जीरो काट दूंगा, इन दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी। जब पच्चीस का भाग इसमें दूंगा मैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, या तो पाँच का भाग देके आप कर दीजिएगा, शॉर्ट हो जाएगा, सीधे सीधे आपके पास आंसर आ जाएगा उनचालीस दशमलव दो प्रतिशत। इस तरीके से पहले वाले क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, थर्टी नाइन पॉइंट टू परसेंट। ठीक है, अब बारी है सेकंड क्वेश्चन की, देखिएगा। सेकंड क्वेश्चन हमने लिया है कि किसी वस्तु को उन्नीस हज़ार आठ सौ में बेचने पर दस प्रतिशत लाभ होता है, इस वस्तु का क्रय मूल्य क्या है। ठीक है, तो देखिए हमने इसके लिए सीधे फॉर्मूला याद कर रखा है। क्या फॉर्मूला लर्न किया हमने कि क्रय मूल्य बराबर सौ गुणित विक्रय मूल्य बटे में शोधन लाभ प्रतिशत। तो सीधे सीधे इस फॉर्मूले में वैल्यू रख देता हूँ। हमारे पास है एक नौ आठ शून्य शून्य, ठीक है, इसमें जब सौ का गुणा होगा तो दो जीरो और बढ़ जाएगी और बटे में हमारे पास यहाँ पे एक सौ दस हो जाएगा, क्योंकि सौ में जब दस जोड़ूंगा तो एक सौ दस, जीरो से जीरो कट जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह बचा आठ अट्ठासी, तो ग्यारह आठ अट्ठासी और तीन शून्य ऐसे के ऐसे एज it is. मतलब कितने में खरीदी गई थी वो वस्तु, वो वस्तु अट्ठारह हज़ार रुपये में खरीदी गई थी। ठीक है, यदि अट्ठारह हज़ार में खरीदेगा और उन्नीस हज़ार आठ सौ में बेचेगा तो उसे दस प्रतिशत लाभ होगा। तो क्रय मूल्य निकालना था, हमने निकाल लिया है कि अट्ठारह हज़ार रुपये उसका क्रय मूल्य है। ठीक है, इसी तरीके से लास्ट वाला क्वेश्चन देखिएगा। लास्ट वाला क्वेश्चन हमें दिया है कि एक मेज को चार सौ पचास में बेचने पर, मतलब विक्रय मूल्य मिल गया चार सौ पचास में बेचा उसने, ठीक है, पच्चीस प्रतिशत हानि होती है। हानि तो मैंने हानि वाला सूत्र यूज़ कर लिया है, यहाँ पे हानि वाले फार्मूले का उपयोग कर लिया है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास सीधे इस मेज का क्रय मूल्य निकाला, सौ का गुणा होगा तो दो जीरो बढ़ जाएगी और बटे में हम जब पच्चीस घटाएंगे तो हमारे पास आएगा पिचहत्तर। ठीक है, इसे हम काट देंगे। ठीक है, जब हम इसको कट करेंगे, पच-, आप तीन से काट दो तो कितनी बार जाएगा ये, पिचहत्तर, पच्चीस बार जाएगा, और इसे तीन से काटेंगे तो ये जाएगा पंद्रह बार, ठीक है। और तीन जीरो ऐसे के ऐसे, और पच्चीस का पहाड़ा हमें पता है, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, बचे दो जीरो, मतलब ये छः सौ रुपये में खरीदी गई थी। मतलब मेज की कीमत कितनी है, छः सौ रुपये। इस तरीके से आपके तीनों क्वेश्चन सॉल्व हुए। आशा करता हूँ ये आपको समझ में आए होंगे। ऐसे ही सारे क्वेश्चन समझने के लिए मुझे फॉलो करते रहिए। Thank you.